दोस्तों, इस बार आपके बोर्ड ने बता दिया है कि कौन से क्वेश्चंस कौन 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 से क्वेश्चंस हर चैप्टर में से पूछे जाएंगे, जो कि आपके सामने हैं क्वेश्चन बैंक के रूप में। हर चैप्टर में से जो क्वेश्चंस दिए गए हैं इन्हीं में से आपके बोर्ड में एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे, इनसे बाहर नहीं आएंगे। तो हम सभी बोर्ड आपके class के चाहे जितने भी सब्जेक्ट हों सभी के पीडीएफ फाइल प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि आपको आसानी हो, क्योंकि इसकी पीडीएफ फाइल बोर्ड ने नहीं दी है। तो हमें लग रहा है कि आपको बोर्ड की ये जो क्वेश्चन है इसकी पीडीएफ फाइल प्रोवाइड कर देनी चाहिए ताकि आप देख करके इसको अंदाज़ा लगा सके। जैसे कि आपका कहीं मिसप्रिंट है तो वहाँ पर ये देख लेना कि इसका क्वेश्चन जो छूटा हुआ है ये आपका बोर्ड ने नहीं दिया था, इसलिए वहाँ पे नहीं है। इसके बाद में आपका जो देख रहे हैं क्वेश्चन, इसकी पीडीएफ फाइल मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ से आप उसको देख लेना और डाउनलोड कर लेना, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। सारे के सारे क्वेश्चंस देखेंगे हम इसमें, आपके एमसीक्यूज़ यानी एक एक नंबर के जो क्वेश्चंस बोर्ड देगा वो, और जो आपके तीन तीन नंबर के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे यानी कि नॉलेज बेस्ड क्वेश्चंस वो भी देखेंगे, और साथ ही साथ देखेंगे हम इसके बाद में आपका एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस। तो उन सभी क्वेश्चंस को आप स्क्रीनशॉट ले लें या फिर आप पीडीएफ को डाउनलोड कर लें जा कर के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। यहाँ पर देखिए आपके सत्य सत्य ख़त्म होने के बाद में प्रश्न बैंक आपका है नॉलेज बेस्ड क्वेश्चंस का, तो ये आपका नॉलेज बेस्ड क्वेश्चंस रहेंगे। ये देख लीजिए एक से लेकर चार तक के ये नॉलेज बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो आपको क्या पढ़ना है बुक से, आपको ये बोर्ड ने बता दिया है, तो आपको ध्यान रखना है कि आपको यही चीज़ें पढ़नी है, इसके अलावा आप एक्स्ट्रा कुछ भी ना पढ़ें। इसके बाद में एप्लीकेशन बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पर है आपके सामने, यहाँ पे पाँच, ये चार चार नंबर के क्वेश्चंस है और पांच क्वेश्चंस आपके सामने हैं। इसके बाद में आगे के जो क्वेश्चंस बचे हुए हैं वो हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे आठ क्वेश्चंस इसमें हैं, तो ये क्वेश्चंस आपको तैयार करने हैं बोर्ड के द्वारा दिए गए, इन्हीं में से आपके क्वेश्चंस आएंगे और आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बने रहें इस चैनल के साथ ताकि आपको मोर अपडेट और आपके रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन और Solutions मिलते रहें। Thank you very much. क्योंकि समय बहुत कम है इसीलिए Solutions बनाने में दिक्कत भी हो रही है। Thank you very much.